Hello friends and dear student, Sharda Sadan के ऑनलाइन यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज हम ovary यानी अंडाशय के ऊपर डिस्कस करेंगे। स्तनधारियों में, स्तनधारी प्राणियों में मादाओं के अंदर अंडाशय की संरचनाएं कैसी होती है, इस बात का हम डिस्कस करेंगे। एक टॉपिक है, बड़ा कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक होता है ovary का, ठीक है। बहुत सारी स्ट्रक्चर होती है इसके अंदर, तो स्टेप बाय स्टेप वो समझ में नहीं आती है, ठीक है। तो हमने कोशिश की है बहुत ही बढ़िया तरीके से इसको मैनेज करके टॉपिक वाइज आपको स्टेप वाइज एक एक चीज आपको समझाने की। तो मेरे ख्याल से आप इसको अच्छे से ध्यान से देखिए, आपका कोई भी कॉन्सेप्ट बाकी नहीं रहेगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इसी के साथ हम ovary की स्ट्रक्चर, ठीक है। Then यहाँ पर कुछ बातें करेंगे हम ovary के ऊपर। तो देखो, ovary जो है वो आपको मादा जनन तंत्र में मिलेगी, यानी femalereproductivesystem. क्लियर? इतनी बात हम जानते हैं कि femalereproductivesystem के अंदर जो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन्स जिनको हिंदी में हम कहेंगे प्राथमिक जनन अंग, वो ovary है। femalereproductivesystem में ovary, ovary या अंडाशय। क्लियर? इतनी बात समझ में आई। Then आगे हम ये बात करेंगे कि ovary किस लोकेशन में रहती है। तो लोकेशन की अगर हम बात करें तो पहली बात तो ovary जो होती है वो पेयर में होती है। पेयर का मतलब एक जोड़ी। फीमेल्स के अंदर दो ovary होती है, दो अंडाशय होते हैं, एक लेफ्ट साइड में और एक राइट साइड में, ठीक है। Then अगर एक स्केच बनाऊं मैं कुछ इस तरीके का femalereproductivesystem का, then ठीक, तो एक लेफ्ट साइड में और एक राइट साइड में आपकी ovary प्रेजेंट रहती है। और ovary जो होती है वो एक लिगामेंट से जुड़ी रहती है, इसको आप मेसोवेरियम कहते हो।
मीजोवेरियम, हिंदी में भी आप इसको मीजोवेरियम ही कहोगे। देन कोई प्रॉब्लम नहीं, आप इंग्लिश में लिखो या हिंदी में लिखो, मीजोवेरियम को मीजोवेरियम ही आप कहोगे, ठीक है। ये एक लिगामेंट है जिसके जरिए ovary जुड़ा रहता है, ठीक है। नीचे ये जो है ये ब्रॉड लिगामेंट है, एक प्रकार का ऐसा स्नायु है जिस पर ovary टिकी रहती है, ऐसे ovary टिकी रहती है। अच्छा, और लोकेशन की मैं बात करूं तो ये पेल्विक रीजन में होता है। Pelvic region, pelvic region, pelvic region श्रोणी क्षेत्र। जैसे आ, सही शब्दों में मैं इसको समझाऊं तो नाभि के नीचे का जो क्षेत्र है जिनको हम जनद कहते हैं, जहां जनद प्रेजेंट होते हैं, वो पेल्विक रीजन होता है। हमारी पेल्विक बोन भी होती है यहाँ पे, श्रोणी मेखला। तो श्रोणी मेखला के साथ जुड़ी हुई जितने भी स्ट्रक्चर ऊपर की तरफ की, हम उनको पेल्विक रीजन में काउंट कर रहे हैं, ठीक है। कुछ याद करने वाली बातें आपको थोड़ी सी रटने के तरीके से लेनी होगी। जैसे पेल्विक रीजन आपने बता दिया, साइज की मैं बात करूं तो इसकी लेंथ होती है दो से तीन सेंटीमीटर और विड्थ होती है वन पॉइंट फाइव से टू सेंटीमीटर और थिकनेस वन सेंटीमीटर। यानी कोई बहुत बड़ी स्ट्रक्चर नहीं होती, सेंटीमीटर में इसका एक विवरण होता है सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग। तो बहुत दो से तीन सेंटीमीटर और यहाँ डेढ़ से दो सेंटीमीटर और एक सेंटीमीटर इसकी थिकनेस होती है। शेप की भी बात कर लेते हैं तो कॉमनली जो ovary है वो ऐसे गोल नहीं होती है, स्फेरिकल नहीं होती है, ये ओवल शेप होती है, ओवल शेप होती है, यानी अंडाकार, ओवल शेप। जैसे एग होता है उस तरीके से दिखाई देती है। एग जो होता है वो गोल नहीं होता बच्चों, एग गोल नहीं होता है, ये ओवल शेप अलग से बनती है, ठीक है। थोड़ा सा चपटा, किनारों पे थोड़ा सा फ्लैट सा होता हुआ जाता है। देन इतनी कॉमन सी बातें हैं जो हमें रटने के तौर पे लेनी पड़ेगी कि ovary की शेप कैसी है, स्ट्रक्चर कैसी है। और कलर की अगर बात करें तो ग्रे कलर में होती है ovary, ग्रे कलर में हमें दिखाई देती है। देन आगे मैं चलता हूं तो मेरे को ये बात करनी है कि ovary के अंदर स्ट्रक्चर ले हम इसको पढ़ेंगे तो किस प्रकार से पढ़ेंगे। तो अगर देखा जाए तो एक ovary है, ये देखो लास्ट में एक डायग्राम है, प्रॉपर डायग्राम, उस पर लेके चलूंगा, वहां अलग तरीके से समझाऊंगा। ये थोड़ा सा आ, मतलब आरेख ये मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये मीजोवेरियम है बच्चों, मीजोवेरियम, मीजोवेरियम, और ये जर्मिनल एपिथेलियम, जर्मिनल एपिथेलियम, और इसके जस्ट नीचे होती है। अच्छा, हिंदी मीडियम वाले बच्चे ध्यान रखेंगे, जर्मिनल एपिथेलियम को जनन उपकला कहते हैं, और इसके जस्ट नीचे ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया होती है। एल्ब्यूजीनिया, ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया जो होती है उसको ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया ही कहोगे आप हिंदी में भी। अब ये जो मैटर भरा रहता है सारा ovary के अंदर, कुछ इस तरीके से जो भी कंटेंट भरा रहता है ovary में उसको स्ट्रोमा कहा जाता है। स्ट्रोमा, स्ट्रोमा याद रखेंगे आप, स्ट्रोमा, ठीक है। स्ट्रोमा में कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट रहते हैं डिफरेंट टाइप, जैसे जालिका जैसा होता है या फिर आ, मतलब वायवीय ऊतक होते हैं, कई प्रकार के ऊतक इसमें भरे रहते हैं। तो स्ट्रोमा जो है उसको स्ट्रक्चर के हिसाब से समझने के लिए मैं दो भागों में डिवाइड करता हूं। एक कोर्टेक्स, ये जो कोर्टेक्स होता है ये परिधि का भाग होता है, ठीक है। देन कलर चेंज करते हैं हम थोड़ा सा, ये कोर्टेक्स परिधि का भाग होता है और बीच का जो भाग होता है उसको मेडुला कहा जाता है बच्चों। याद रहे आपको, बीच वाले पार्ट को आप क्या कहोगे, मेडुला। इतनी बात कर लेते हैं हम। तो यहाँ पे प्रॉपर स्लाइड बनाई हुई है जो आपको याद भी करनी है और समझने में आपको काफी मदद मिलेगी। स्ट्रोमा को अगर हम देखें तो stroma can be divide in two part, cortex and volute. Okay, sorry, cortex and medulla. Cortex को आप वलकूट कह सकते हो और मेडुला को आप मध्यांश कह सकते हो, ठीक है। कॉर्टेक्स के नीचे हमने इसी के बारे में बात लिखी है। It is the peripheral part of ovary, it is the peripheral part of ovary, ठीक है, जिसमें ऐसे एक जालिका जैसा, एक प्रकार से जालिका जो होती है वेब लाइक स्ट्रक्चर का ऐसा टिश्यू होता है, कनेक्टिव टिश्यू का ये बना रहता है। और ये जो होता है इट इज अ पार्ट या इंटरनल पार्ट ऑफ ovary जिसमें एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू प्रेजेंट रहते हैं, यानी दोनों में ही कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, यहाँ पे भी connective, these are the types of connective tissue, ठीक है। तो एरियोलर है, यहाँ पे जालिका में होता है, इतनी सी बात। लेकिन आपको एक मेन बात याद रखनी है कि जितने भी जो स्टेप होती हैं, स्टेप है आपकी, स्टेप किसकी, फॉलिकल सेल की, different type of cell, follicle cell, primary follicle, secondary follicle, tertiary है, ग्राफियन है, कॉर्पस ल्यूटियम है, कॉर्पस एल्बिकेंस है, these are the present in the peripheral region of the ovary. ये बात आपको याद रहे, peripheral region of the ovary, यानी ये परिधीय भाग में प्रेजेंट रहती है। अच्छा, हम वेरियस स्टेजेस ऑफ द फॉलिकल्स को यहाँ पे हम पढ़ेंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से हमें समझना है। तो वेरियस स्टेजेस और स्टेजेस ऑफ फॉलिकल्स, तो यहाँ पे हम देखेंगे प्राइमरी फॉलिकल है, सेकेंडरी फॉलिकल है, टर्सरी है, कॉर्पस ल्यूटियम है, कॉर्पस एल्बिकेंस है। देन उससे पहले।
हम ये डायग्राम देखते हैं, ठीक है। Now you can see properly a ovary diagram. Look at there, uh, these are the, okay, I change the color, sorry. Uh, look at there, uh, this region, this region, this region is called peripheral region, and the peripheral region of the ovary is called cortex. And जो मिडिल पार्ट है ovary का, इसको आप मेडुला कहोगे। क्या कहोगे? मेडुला। तो पेरिफेरल यानी परिधीय भाग, ठीक है, कॉर्टेक्स कहलाएगा, वलकुट कहलाएगा। और जो इंटरनल पार्ट है, मेन बीच, बीच का जो पार्ट है, उसको आप क्या कहोगे? उसको आप मेडुला कहोगे या मध्यांश कहोगे। ये बात आप दिमाग में बिठा ले अच्छे से। देन आप, हम यहाँ स्टेप के अकॉर्डिंग हम यहाँ बात करते हैं, ठीक है। देखो कलर मैं ले लेता हूँ रेड कलर, ठीक है। तो ये जो स्ट्रक्चर है इसको आप मिजोवेरियम कहोगे। क्या कहोगे? मिजोवेरियम, मिजोवेरियम, ये मिजोवेरियम, ये स्ट्रक्चर होगी। ये जो बाहर का जो पेरिफेरल पार्ट है, इसको, इसके अंदर देखो आप वेरियस स्टेजेस ऑफ ovary प्रेजेंट है, वेरियस स्टेजेस ऑफ ovary प्रेजेंट है। यहां पर आप देखते हो तो ये फॉलिकल सेल प्रेजेंट हो रही हैं। अब इन फॉलिकल सेल को हम देखते हैं किस प्रकार से ये नई नई स्ट्रक्चर बनाती है, किस प्रकार से ये काम करती हैं। देन हम प्राइमरी फॉलिकल से स्टार्ट करेंगे। तो देखो ये प्राइमरी फॉलिकल यहाँ पे दिखा रखी है, प्राइमरी फॉलिकल आपको दिख रही होगी। अच्छा, उससे पहले हम कुछ बातें कर लेते हैं। जो ovary होती है उसके ऊपर जर्मिनल एपिथेलियम की लेयर पाई जाती है। कहीं लिख रखा होगा germinal epithelium, look at there, germinal epithelium. Then beneath the germinal epithelium एक अनमैच्योर या फिर कहें कंप्लीटली डेवलप्ड नहीं है, एक ऐसी मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसको कहा जाता है ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। ये ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया है। तो पहली बात आपको याद रखिए, जब आप ovary की स्ट्रक्चर पढ़ रहे हो तो ovary की स्ट्रक्चर के ऊपर, जस्ट ऊपर की हम बात करें ovary के स्ट्रक्चर की, तो जो लेयर प्रेजेंट होती है उसको जर्मिनल एपिथेलियम कहा जाता है। Then the beneath of the, यानी नीचे की हम बात करें तो वहां पे अल्प विकसित यानी अनमैच्योर्ड है, पूरी मैच्योर्ड नहीं है, एक और लेयर होती है जिसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। अब क्वेश्चन ये रहता है कि सर ये ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया कहाँ से आई?
ये कोई नई जगह से नहीं आई, ये एक्चुअल में स्ट्रोमा का ही पार्ट होती है। ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया जो है स्ट्रोमा का ही पार्ट है। ठीक है, इतनी बात हमारी हो गई। अब कुछ बातें जान लेते हैं। ये जो ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया है उसके जस्ट ऊपर की हम बात करें तो आपको बोलोगे जर्मिनल एपिथेलियम, और जर्मिनल एपिथेलियम के नीचे ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया। तो जर्मिनल एपिथेलियम की हम बात करें तो यहाँ पे जितनी भी सेल है वो डिप्लॉइड है। अभी डिप्लॉइड का मतलब द्विगुणित, ये द्विगुणित है, द्विगुणित डिप्लॉइड है, ठीक है, डिप्लॉइड है, क्लियर। इसको आप प्रीमोर्डियल जर्म सेल कह सकते हो, आदि जनन कोशिकाएं कह सकते हो। और ये प्रीमोर्डियल जर्म सेल क्या करेंगी, लगातार माइटोसिस करेंगी। माइटोसिस ऑब्वियसली आपको पता है माइटोसिस यानी समसूत्री विभाजन। तो लगातार ये सेल बनाना स्टार्ट कर देंगी। सारी सेल टू एन की होंगी बच्चों, ये सारी सेल टू एन की होंगी। ओके, टू एन की ये सारी सेल है। अब ये सेल यहाँ पर ये नई सेल बनती है, इनको हम उगोनिया कहेंगे। याद रखें उगोनिया, यहाँ पे हमें वर्ड यूज करना उगोनिया। देन यही जो प्रोसेस अगर हम स्पर्मेटोजेनेसिस में पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर हमें एक वर्ड याद रखना स्पर्मेटोगोनिया। तो आपको बातें आप एकदम से आप कंपेयर करके चलें स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस। देन ovary को आप पढ़ रहे हो तो आपको ऊजेनेसिस पढ़ना है, अंडजनन पढ़ना है। और यदि आप स्पर्म के स्ट्रक्चर के ऊपर जा रहे हो तो आपको स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ना है। वहां पर प्रीमोर्डियल जर्म सेल से जितनी भी सेल बनती हैं बाय माइटोसिस डिवीजन यानी समसूत्री विभाजन के जरिए जितनी भी सेल बनती हैं तो वहां पे आप कहोगे स्पर्मेटोगोनिया, बट यहाँ पे आप नया वर्ड यूज करोगे उगोनिया। याद रखिए उगोनिया स्पर्मेटोगोनिया, वहां स्पर्म से शुरू हो रहा है या ऊ से शुरू हो रहा है उगोनिया। तो यहाँ पे बहुत सारी उगोनिया सेल बन जाती हैं। अच्छा, बहुत सारी उगोनिया सेल बन गई है। अब ये उगोनिया सेल जो बन गई है क्या करेंगी, क्या करेंगी, ये एक ऐसे एक क्लस्टर बना लेंगे, एक गुच्छा बना लेंगी। जैसे आप देख रहे हो ये गुच्छा बन रहा है, ये गुच्छा बन गया, ये सारी गुच्छा बना के एक जगह इकट्ठी हो जाएंगी। इसको कहा जाता है एग नेस्ट। इस गुच्छे का नाम होता है एग नेस्ट। देन उसमें से एक उगोनिया सेल जो होती है ग्रोथ फेज में चली जाती है और इन सबसे लार्ज हो जाती है, बड़ी हो जाती है। देन जो, जो सेल ग्रोथ फेज में चली गई, जैसे ये एक चली गई, इस सेल को हम प्राइमरी।
प्राइमरी oocyte कहेंगे। याद रखें प्राइमरी oocyte, ठीक है। The remain follicle cell are arrange the peripheral peripheral side of the primary oocyte. बात को समझे आप, बात समझ में आई? यानी प्राइमरी oocyte बन गया, जितनी भी जो फॉलिकल सेल और भी जो आपकी ये पुट्टक कोशिका, अच्छा इनको ना देखो स्टेप बाय स्टेप आप इनको क्या कर रहे हो, आप बात को याद रखें। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा सा देखें आप, ये जर्मिनल एपिथेलियम है, क्लियर। जर्मिनल एपिथेलियम की सभी कोशिकाएं टू एन है, इनमें हुआ माइटोसिस, माइटोसिस यानी समसूत्री विभाजन, देन बहुत सारी सेल बन गई, ये बहुत सारी सेल बन गई, ये बहुत सारी सेल बनी, ये सारी डिप्लॉइड सेल हैं, तो एक क्लस्टर बन गया, इसको आप क्या कह रहे हो? अच्छा ये जितनी भी सेल है इनको इस टाइम पे कहेंगे हम उगोनिया, और उगोनिया जो है वो गुच्छा बना के बनाती है एग नेस्ट, लेकिन जैसे ही अगली फॉर्म ले लेता है तो इन्हीं उगोनिया सेल को हम फॉलिकल सेल कहेंगे। देन उनमें से एक बड़ी हो जाती है, बाकी जो रिमेन सेल हैं उगोनिया उसके चारों तरफ आ जाती है, लेकिन इस टाइम पे हम इनको फॉलिकल सेल कहेंगे, पुट्टक कोशिका कहेंगे। क्या कहेंगे? पुट्टक। और इसको हम कहेंगे primary oocyte, primary oocyte. Then primary oocyte follicle, और ये जो सारी स्ट्रक्चर है इसको हम प्राइमरी फॉलिकल कहेंगे। तो बात समझ में आ गई शायद आपको। तो हम यहाँ देखते हैं, यहाँ पे प्राइमरी फॉलिकल की स्ट्रक्चर दिखा रहा है कि बहुत छोटी सी स्ट्रक्चर दिखा रखी है प्राइमरी फॉलिकल की। ये प्राइमरी फॉलिकल है यहाँ पे। इस प्राइमरी फॉलिकल में थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट करता हूँ, आपको दिखे तो ये प्राइमरी फॉलिकल दिखा रखी है यहाँ पे। इस प्राइमरी फॉलिकल में ये जो बीच में दिखा रखा है, ये बीच में दिखा रखा है, कलर चेंज करते हैं, बीच में दिखा रखा है ये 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 प्राइमरी oocyte है। देन इसके चारों तरफ जो सेल्स हैं उनको आप फॉलिकल सेल कहेंगे। तो primary oocyte plus follicle cell is called primary follicle. Clear, इतनी बात आपको समझ में आई। अब मैं यहां से बात करता हूँ, बहुत ठीक है। वेरियस स्टेजेस ऑफ फॉलिकल्स, पुट्टक की विभिन्न प्रावस्थाएं। तो प्राइमरी फॉलिकल की मैं बात करूं तो क्या बताएंगे हम कि आपकी वही जर्मिनल एपिथेलियम है और उससे टू एन सेल है, इनमें माइटोसिस हुआ, माइटोसिस हुआ, बहुत सारी सेल इकट्ठी हुई, एग नेस्ट बनाया, स्टार्ट में इनको क्या कह रहे हैं हम, उगोनिया कह रहे हैं, वेरी गुड, इनको हम उगोनिया कहेंगे। देन उसके बाद में ये टू एन और बाकी की सेल इसके चारों तरफ अरेंज हो जाएंगी। इसको आप प्राइमरी oocyte, इसको आप फॉलिकल सेल, देन ये कंप्लीट स्ट्रक्चर जो है प्राइमरी फॉलिकल। तो follicular cells plus primary oocyte, follicular cell plus primary oocyte is called primary follicle. Clear बात। देन अगली बात करते हैं सेकेंडरी फॉलिकल। देखो होना क्या है, जब आपका, इसको मैं टू एन ही लेता हूं और ये सारी फॉलिकल सेल, ये सारी फॉलिकल सेल। अब यहां पे एक चीज याद रखें आप, बहुत कॉमन सी बात है कि ये जो सेल है, जो प्राइमरी oocyte है, ये ग्रोथ करेगा बट डिवाइड नहीं होगा। याद रखें ये ग्रोथ कर रहा है बट डिवाइड नहीं हो रहा, डिवाइडेशन अभी नहीं हो रहा। लेकिन इनके अंदर ये जो फॉलिकल सेल है, ये बाहर की जो फॉलिकल सेल है, इनमें अभी भी माइटोसिस जारी है, जिसके कारण ये और लेयर बना लेते हैं, ऐसे लेयर और बढ़ जाती है। ये जो लेयर ज्यादा बढ़ती जाती है फॉलिकल सेल की, इसको आप कहते हो मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा। तो प्राइमरी oocyte, मेरे पास प्राइमरी oocyte आ गया, मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा, मेरे पास मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा भी बन गई, देन थीका। अब ये सारी स्ट्रक्चर कहाँ हो रही है, ये ovary के अंदर हो रही, ovary का जो स्ट्रोमा होता है वो स्ट्रोमा होता है, इसके चारों तरफ एक लेयर बना लेता है। इस लेयर को आप थीका कह रहे हो बच्चों, क्या कह रहे हो, थीका कह रहे हो। Then primary oocyte plus membrana granulosa plus theca is called secondary follicle. Okay, next बात करते हैं tertiary follicle. Clear. Tertiary follicle से पहले हम एक बार वापस से डायग्राम पर आते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ देखते हैं टर्सरी फॉलिकल के अंदर किस प्रकार से हमें ये स्ट्रक्चर दिखाई देती है, ठीक है। तो यहाँ अगर हम आएंगे वापस से हम हमारे डायग्राम पे आते हैं टर्सरी फॉलिकल को लेकर, टर्सरी फॉलिकल को लेकर, तो देखो मैं इसको थोड़ा कम कर लेता हूं। ओके, आपको ये डायग्राम सही से दिखाई दे रहा होगा।
तो हम वापस से अपने डायग्राम पे आते हैं, ठीक है, टर्सरी फॉलिकल को लेकर। तो यहाँ पे देखो सेकेंडरी डेवलपिंग फॉलिकल्स चल रही है, ये ग्राफियन फॉलिकल, ग्राफियन फॉलिकल से पहले इनके बीच में आपकी टर्सरी टर्सरी फॉलिकल स्टेज बनती है। तो टर्सरी फॉलिकल स्टेज के अंदर क्या होगा, उसके बाद में ग्राफियन फॉलिकल, देन एक, एक स्टेज आएगी ग्राफियन फॉलिकल रैप्चर हो जाएंगी, और उसके बाद में आगे जो बनता है वो कॉर्पस ल्यूटियम, उसके बाद में कॉर्पस ल्यूटियम के बाद में कहीं ना कहीं आपका कॉर्पस एल्बिकेंस भी बन जाता है, ठीक है। ओके, सेकेंडरी oocyte देखो, पहले हम पहले हम सेकेंडरी फॉलिकल से लेते हैं। तो सेकेंडरी फॉलिकल के स्ट्रक्चर में कुछ इस तरीके से दिखाता हूं आपको कि ये है भी प्राइमरी oocyte और ठीक है, तो ये है थीका, ये है मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा, ये है प्राइमरी oocyte. Then अगली स्टेज में क्या होता है, मैंने कहा अब अब तक तो इसमें डिवीजन नहीं हुआ था, लेकिन जैसे ही सेकेंडरी फॉलिकल बनता है देन उसके बाद में जो प्राइमरी oocyte होता है, सेकेंडरी फॉलिकल जैसे ही बन गया, ये सेकेंडरी फॉलिकल है, उसके बाद में प्राइमरी oocyte जो है उसके अंदर मियोसिस होता है बच्चों। मियोसिस मतलब अर्धसूत्री विभाजन, याद रखें अर्धसूत्री विभाजन, जिसके कारण दो सेल बनती हैं। अब इसको एन कर दो, आप आप मियोसिस करवा रहे हो तो एन कर दो, दो एन एन वाली सेल बनती है गुणित, एक बड़ी बनती है जिसको आप सेकेंडरी oocyte कहोगे। बात पे ध्यान देना, मैं सेकेंडरी फॉलिकल नहीं बोल रहा हूं बच्चों, मैं सेकेंडरी oocyte बोल रहा हूं। और एक जो बनती है वो पोलर बॉडी बनती है, पोलर बॉडी। हिंदी मीडियम वाले बच्चे ध्यान रखेंगे, इसको ध्रुवीय काय कहते हैं। देन आप ये बात समझते हो कि जो पोलर बॉडी है उसका कोई काम नहीं होता, वो बाहर निकल जाती है, ठीक है, एक तरीके से बाहर वेस्ट है, ये निकल जाता है। और आपकी जो सेकेंडरी oocyte है वो आपको वापस से याद रखना, सेकेंडरी oocyte पे बात हम वापस से करेंगे। देन सेकेंडरी oocyte बन गया, सेकेंडरी oocyte है, अच्छा, अब एक और इतनी बात हो जाती है, देन इसके बाद में मैं बात करता हूं तो क्या क्या चेंज हुआ। देखो ये है बच्चों सेकेंडरी oocyte, ये सेकेंडरी oocyte, ठीक है। इसके बाद में जैसे ही सेकेंडरी oocyte बनता है, जैसे ही सेकेंडरी oocyte बनता है, सेकेंडरी oocyte एंड मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा, याद रखोगे आप, सेकेंडरी oocyte एंड मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा, इन दोनों के बीच रिपल्सन स्टार्ट हो जाता है, प्रतिकर्षण स्टार्ट हो जाएगा, जिसके कारण बीच में एक बड़ी सी केविटी बन जाती है, केविटी बन गई बीच में और पूरी जगह खाली हो जाती है। बस सेकेंडरी oocyte इस मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा से एक जगह छोटी सी स्ट्रक्चर द्वारा जुड़ा रहता है, जिसको डिस्कस प्रोलिजीरस कहा जाता है, डिस्कस प्रोलिजीरस, प्रोलिजीरस कहा जाता है, डिस्कस प्रोलिजीरस कहा जाता है, ठीक है। ये मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा है, क्लियर, ये मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा है। अब एक बात और याद रखिए, जो थीका था वो डिवाइड हो गया, थीका ने दो लेयर बना ली, एक थीका एक्सटर्ना और एक थीका इंटरना, ये एक्सटर्ना और ये इंटरना, दो लेयर बना ली थीका ने। याद रखें इंटरना जो होता है एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज करता है, एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज करता है, ठीक है। इतनी बात आपको याद रहे। यहाँ पे एक कैविटी बन जाती है जिसको एंट्रम कैविटी या एंट्रम गुहा कहते हैं। लिकर फोलिकुली इसमें भरा रहता है, एक द्रव होता है, ठीक है। इतनी बात हो जाती है। देन अब आप यहाँ देखोगे जब सेकेंडरी oocyte आ जाए आपके पास, सेकेंडरी oocyte आ गए, उसके बाद में पोलर बॉडी आ जाए तो पोलर बॉडी मैंने कहा आप दिखाओ मत, पोलर बॉडी बनता है। एंट्रम कैविटी बन गई, उसमें लिकर फॉलिकुली बन गई, डिस्कस पॉलीजीरस हो गया, ये मेम्ब्रेना ग्रेनुलोसा है आपके पास, theca externa theca interna, then the whole is called tertiary follicle, ये टर्सरी फॉलिकल, ठीक। टर्सरी फॉलिकल के बाद में एक नई स्ट्रक्चर बनती है जिसको आप कहोगे ग्राफियन फॉलिकल, ग्राफियन फॉलिकल, फॉलिकल या मैच्योर फॉलिकल, ग्राफियन फॉलिकल या मैच्योर फॉलिकल, ठीक है। तो आपको याद रखना है जो टर्टरी फॉलिकल है, टर्टरी फॉलिकल है।
टर्टरी फॉलिकल है उसी से हम बात स्टार्ट करते हैं, टर्टरी फॉलिकल से। देखो टर्टरी फॉलिकल में ये जो स्ट्रक्चर है जिसको आप एन कह रहे हो, आप कुछ ऐसी मैंने बनाई थी, तो इसमें आपका थीका भी बन जाता है, theca externa, theca interna, antrum cavity बन जाती है, सेकेंडरी oocyte बन जाता है, डिस्कस प्रोलिजीरस बन जाता है। ठीक है, इतनी बात हो गई। देन हम बात करें जोना पेल्यूसिडा। यहाँ पे क्या होता है कि ये जो सेकेंडरी oocyte है ये अपने चारों ओर एक लेयर बना लेता है, इसी दौरान एक लेयर बना लेता है। ये लेयर जो होती है थोड़ी टफ होती है, जिसको zona pellucida, pellucida, zona pellucida, zona pellucida इसको कहा जाता है। ये एक टफ लेयर बना लेता है ताकि इसके बाद में काम आएगी, और ये सेकेंडरी oocyte ही बनाता है। जब इतना हो जाता है देन उस चीज को हम कहेंगे क्या कि ग्राफियन फॉलिकल बन गया। ठीक है, अब मैंने कहा एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज करता है, एस्ट्रोजन हार्मोन रिलीज करता है कौन? Theca interna. एस्ट्रोजन बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा और 14 डेज पे, मेंस्ट्रुअल साइकिल के 14 डेज पे ये जो एस्ट्रोजन हार्मोन है उसका लेवल बहुत ज्यादा हो जाएगा। इसको एलएच सर्ज कहा जाता है। एलएच सर्ज के कारण, एलएच सर्ज जब बन जाएगा तो डिस्कस प्रोलिजीरस टूट जाएगा बच्चों, जिसके कारण एंट्रम कैविटी के अंदर ये सेकेंडरी oocyte है ये तैरने लग जाएगा और कंसंट्रेशन कुछ ऐसी बनेगी कि इस पर प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, सेकेंडरी oocyte पर प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, जिसके कारण सेकेंडरी oocyte जो है ग्राफियन फॉलिकल को तोड़ के बाहर आ जाता है। उसके बाद में ovary को तोड़ के बाहर आ जाता है। जब सेकेंडरी oocyte इस ग्राफियन फॉलिकल को तोड़ के बाहर आता है तो एक लेयर तो इस पे रहती है बच्चों पहले से, जिसको आप बोल रहे हो जोना पेलुसिडा। देन उसी दौरान क्या होता है, जो छोटी छोटी सेल्स हैं जिनको आप पुट्टक सेल या फॉलिकल सेल कह रहे हैं, वो इसके ऊपर एक और लेयर बना लेती है जिसको हम कहते हैं कोरोना रेडिएटा, कोरोना रेडिएटा। ठीक है, ये एक और लेयर बन जाती है जिनका फंक्शन आगे रहेगा, जिनका काम आगे रहेगा। देन इतनी बात हमने डिस्कस कर ली। एक बार हम वापस से अपने डायग्राम पर आते हैं और यहाँ हम वापस से हम बात करेंगे। देन हम देखते हैं यहाँ पर देखो ये हम वापस से अपने डायग्राम पे आते हैं और यहाँ पे हम कुछ बातें करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम कुछ बात करेंगे, डायग्राम पे हम वापस से आ गए हैं। यहाँ पे हम देखते हैं कि देखो यहाँ पर ये जो ग्राफियन फॉलिकल है, एलएच हार्मोन का लेवल जब बढ़ जाता है, एलएच हार्मोन का लेवल जब बढ़ जाता है तो रेप्चर हो जाती है, बाहर हो जाती है, इसके ऊपर एक और लेयर बन जाती है। इतनी बात हो गई, ठीक है। अगर अब ये सेकेंडरी oocyte जो है फेलोपियन ट्यूब में चला जाएगा, सेकेंडरी oocyte निकला बच्चों, फेलोपियन ट्यूब में चला जाएगा। अगर वहां इसका फर्टिलाइजेशन हो जाता है, निषेचन हो जाता है, देन तो जो फटी हुई ग्राफियन फटी हुई ग्राफियन फॉलिकल्स है, रेप्चर जो है वो एक प्रकार के पीले रंग की ग्लैंड्स में कन्वर्ट हो जाती है, जिसको कॉर्पस ल्यूटियम कहा जाता है। और पीले रंग की जिस ग्लैंड में कन्वर्ट हो जाती है कॉर्पस ल्यूटियम कहा जाता है। और फिर एक हार्मोन रिलीज करती है ये, जिसको कहा जाता है प्रोजेस्ट्रॉन। प्रोजेस्ट्रॉन जो होता है वो गर्भ धारण हार्मोन होता है। ये यूट्रस की जो वॉल होती है उसको मेंटेन करके चलता है और अगली मेंस्ट्रुअल साइकिल को रोक देता है। तो अगले नौ महीने तक कॉर्पस ल्यूटियम वैसे की वैसी रहेगी और प्रोजेस्ट्रॉन रिलीज करती रहेगी, ताकि जो यूट्रस है वो टूटे नहीं, मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं आए, बच्चा अंदर जो है गर्भ के अंदर वो सही रहे, वो बाहर नहीं आ जाए, अनमेच्योर स्टेज में ही वो बाहर नहीं निकल जाए। तो ये सारा जो काम है प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का है। एस्ट्रोजन का लेवल वहां पे कम हो जाएगा, एस्ट्रोजन जो है वो खतरनाक होता है इस टाइम पे, तो प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ा हुआ है, ठीक है। ध्यान रखिए एस्ट्रोजन एकदम खत्म नहीं होगा, एस्ट्रोजन का लेवल डाउन हो जाएगा, प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बढ़ जाएगा। ओके, देन अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हो, what will happen if fertilization are not occurred, क्या होगा अगर फर्टिलाइजेशन नहीं हो? देन क्या होगा, ये जो कार्पस ल्यूटियम हमारे पास बनी है ये डिजनरेट हो जाएगी, कार्पस ल्यूटियम डिजनरेट हो जाएगी, इसका फंक्शन खत्म, क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ, ऑब्वियसली फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ तो अगली मेंस्ट्रुअल साइकिल की क्रियाएं चालू हो जाएंगी। और फर्टिलाइजेशन नहीं होने का मतलब इम्प्लांटेशन की कोई प्रोसेस नहीं है, तो अगली मेंस्ट्रुअल साइकिल चालू हो जाएगी। इस कंडीशन के अंदर जो कार्पस ल्यूटियम है वो प्रोजेस्टेरोन छोड़ देगी, कार्पस ल्यूटियम हो जाएगा और उसकी जगह एक व्हाइट कलर की सेल ले लेती है जिसको कार्पस ल्यूटियम और सॉरी कार्पस एल्बिकेंस कहते हैं। तो याद रखें अगर फर्टिलाइजेशन हो जाता है देन तो कार्पस ल्यूटियम बनता है और कार्पस ल्यूटियम नौ महीने तक रहेगा, और यदि फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो कार्पस ल्यूटियम कार्पस एल्बिकेंस में चेंज हो जाएगा। कार्पस ल्यूटियम ल्यूटीन पिगमेंट के कारण येलो कलर का दिखाई देता है।
ये प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन रिलीज करता है। HCG human chorionic gonadotropin hormone के कारण ये स्टेबल रहता है, स्थायी रह जाता है, स्टेबल हो जाता है, ठीक है। अगर कार्पस ल्यूटियम अपना फंक्शन बंद कर दिया, डिजनरेट हो जाए, तो कार्पस एल्बिकन्स बनता है। और कार्पस ल्यूटियम कौन सी स्टेज पे डिजनरेट हो जाएगा बच्चों? फर्टिलाइजेशन नहीं होने पर, फर्टिलाइजेशन नहीं होने पर। क्लियर? ओके, तो ये है ovary के ऊपर हमारा एक प्रकार से एक डिस्क्राइब कॉन्सेप्ट है, पूरा डिस्क्राइब कॉन्सेप्ट है। बहुत सी बार बच्चे इस क्वेश्चन को, इसका जो आंसर देते हैं तो प्राइमरी oocyte का उनको पता नहीं रहता, सेकेंडरी oocyte का उनको पता नहीं रहता। अक्सर एक प्रश्न भी पूछा गया है, उसमें आता है कि जो ओवुलेशन होता है, देखो जैसे ही आपको याद रखिए, जैसे ही ओवुलेशन क्या होता है, देखो ओवुलेशन की एक प्रोसेस होती है, क्या बताओगे, जैसे ही ग्राफियन फॉलिकल रैप्चर होती है उसके बाद में जो सेकेंडरी oocyte है वो ovary से बाहर निकलेगा, तो इसको ओवुलेशन कहा जाता है, ठीक है। तो ओवुलेशन क्या होता है, और ये अक्सर प्रश्न पूछा गया है कि ओवुलेशन के दौरान कौन सी स्टेज में बाहर आता है, तो वो सेकेंडरी oocyte की फॉर्म में आता है। इसके बाद मियोसिस डिवीजन करता है, फैलोपियन ट्यूब के अकॉर्ड के अंदर ही एक और मियोसिस डिवीजन करता है। तो बात आपको कंप्लीट तरीके से याद रखें। तो मैंने जिस तरीके से समझाया बच्चों, ये बहुत आपके काम आने वाला है, तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अच्छे से देखें इसको, अपने नोट्स मैनेज करें, ठीक है। तो इसी दौरान मैं आपसे कुछ और बातें बता देता हूँ आपको कि देखो आपके एग्जाम का टाइम आ गया और से हाल ही में और आगे के वीडियो आपके बैक टू बैक आते रहेंगे। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।